नमस्कार दोस्तों, आज हम आपके लिए बहुत ही यूनिक kitchen tips ढूंढ कर लाए हैं, जिसका आप उपयोग करेंगे तो आपके पैसे भी बचेंगे, साथ ही साथ समस्याएँ भी आपकी दूर होगी। घर में बहुत सा हम काम करते हैं तो कुछ चीज़ें जो हम डेली यूज़ करते हैं तो धीमे धीमे वो ख़राब हो जाती हैं तो उन्हें हम ठीक कर सकते हैं। बहुत से तरीके हैं जिनमें से मैं कुछ तरीके आपको बताऊंगी और आप इन्हें अपनाइएगा। जैसे हमने कद्दूकस किया था दिए को, और दिए को कद्दूकस किया, उसके बाद फिर उसी से हम अपने चाकू को भी घिस लेंगे, क्योंकि चाकू भी डेली हम काम करते हैं तो ये काफ़ी मुड़ जाती हैं इसकी धारें, तो फिर ये चल नहीं पाता। और जब हम इसे धार कर लेते हैं घर में बिना पैसे दिए सिंपल चीज़ों से, आप समय बचा सकते हैं और पैसे भी। अगर आप एक साथ सप्ताह में किसी भी चीज़ से अपनी घर की चीज़ों से धार कर लें अपने चाकू को और जार के ब्लेड को और अपने कद्दूकस को, तो आप काफ़ी पैसा बचा सकते हैं। देखिए हमने इस तरह से इसे काट लिया और हम थोड़ा सा इसमें से नींबू निचोड़ लेंगे और का रस, ताकि हम इसके छिलके का भी यूज़ कर सकें। इस तरह छोटे-छोटे टुकड़े अगर आप किसी को सैलेड वगैरह में काट के देंगे तो आपके नींबू नुकसान नहीं होंगे। अगर आप बड़े-बड़े टुकड़े काट के देते हैं तो लोग थोड़ा सा नींबू का रस निकालते हैं और उसके बाद बाकी नींबू फेंक देते हैं, इसलिए छोटे ही छोटे टुकड़ों में आपको नींबू काट के सैलेड में देना चाहिए। इस तरह से देखिए हमने काफ़ी रस निकाल लिया, थोड़ा सा रस इसमें है। विम जेल था, उसमें पानी मिला के हम रखे थे क्लीनिंग के लिए, क्योंकि जेल गाढ़ा होता है। थोड़ा सा इसे और पावरफुल बनाना है ताकि इससे हम पीतल के बर्तन धुल सके, गंदे पीतल और तांबे के बर्तन, साथ ही साथ नल वगैरह में जो पानी के दाग लग जाते हैं या सिंक वगैरह में, तो उसे भी हम आसानी से साफ़ कर सकें। इसीलिए हम एक जेल बनाएंगे जो फ्री ऑफ कॉस्ट होगा। आप अक्सर हार्पिक वगैरह यूज़ करते हैं तो सिर्फ टॉयलेट में यूज़ कर सकते हैं, वॉश बेसिन में, पर पूजे के बर्तन नहीं धुल सकते। और ये छोटा सा हमने देखिए एक काट रखा है ढक्कन, ऊपर का हिस्सा और ढक्कन को बाहर निकाल दिया और ये हमारी कीप बनकर तैयार है। हमारा एक्सपायरी डेट का जो बेकिंग पाउडर था उसका भी हम यूज़ कर लेंगे फेंकने की बजाय। है ना ये मज़ेदार टिप्स। आपके आम गुठलियों के दाम फेंकने के बजाय आप इनका यूज़ कर सकते हैं। देखिए, जब हमारे पास बेकिंग पाउडर ना हो तो बेकिंग सोडा का भी यहाँ इस्तेमाल किया जा सकता है। देखिए, इस तरह से हम इन्हें हिला लिए तो ये काफ़ी गांच इसके अंदर भर गया, यानी काफ़ी फेना निकला है। और इस तरह से हम इससे बहुत सी चीज़ें क्लीन कर सकते हैं। अपनी पोछा लगाने में भी आप इसका यूज़ करेंगे तो बहुत बेटर रहेगा। आप बहुत महंगे महंगे जो लिक्विड्स ख़रीदते हैं उससे के ख़रीदने से बच जाएंगे। थोड़ी सी चीज़ों में घर के वेस्ट सामान से ही बना लेंगे। तीन से ढक्कन हमने इसमें डाला था विम जेल, उसके बाद इसे बनाया। अब देखिए हम अपने बर्तन धुलेंगे। ये देखिए कितने अच्छे से चमकने लगे। थोड़ा हल्का लगा के रख देंगे और बहुत कम मेहनत में ये हमारे बर्तन अच्छे से धुल जाएंगे। अगर आप इसे और ज़्यादा पावरफुल बनाना चाहते हैं तो थोड़ा सा नींबू का रस भी डाल सकते हैं, पर छिलके में इतना सफिशिएंट था क्योंकि थोड़ा सा छिलका हमने सेमे से रस निकाला था, बहुत ज़्यादा नहीं निकाला था, हल्का हल्का रस उसमें था तो ये काम कर दिया। अगर आपको बहुत ज़्यादा पावरफुल बनाना है तो आप थोड़ा सा इसमें नींबू या ये चाइनीज़ खानों में जो विनेगर डाला जाता है उसे डालकर आप इस लिक्विड को और पावरफुल बना सकते हैं। देखिए इस तरह से हम थोड़ा-थोड़ा घिस रहे हैं तो हमारे ये बर्तन अच्छे से साफ़ हो जाएंगे। आप इसे तांबे के बर्तन और घर के जले हुए बर्तन भी धुल सकते हैं। इस तरह से आप अपने पैसे भी बचा सकते हैं और साथ ही साथ अपने काम को आसान कर सकते हैं। थोड़ा सा मैं वॉश करके आपको दिखाऊंगी इस तरह से, क्योंकि मुझे वीडियो बनाना है तो बहुत ज़्यादा देर तक हम इन टिप एंड ट्रिक्स को आपको बता नहीं सकते। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है और आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए अब हम बिना देर किए चलते हैं अपनी अगली टिप्स के तरफ। मैंने दाल डाला है जिसमें सब्जियां भी डाल दी है, पर प्रेशर कुकर बंद करने जा रही थी तो देखा कि हमारे प्रेशर कुकर के साइड से गैस पूरी तरह से निकल जा रही है। अब समझ में नहीं आ रहा है, नहीं तो हम फ्रिज में अपने गैस्केट को रख देते, पर अब हमें फटाफट दाल बनानी है तो हमें कुछ समझ में नहीं आ रहा है। एक बार मैंने ये ट्रिक अपनाई थी, मैंने सोचा इसका एरिया पूरा हम सील कर दें, तो मुझे समझ में नहीं आ रहा था किस चीज़ से सील करें, पर आटा था रोटी बनाने के लिए गूथा, मैंने जल्दी से उससे सील कर दिया अपने प्रेशर कुकर को। तो देखा हमने हमारा प्रेशर कुकर सीटी लेने लगा। इस तरह से आप गरम है हल्का हल्का थोड़ा सा ये और इस तरह से हम दबाकर इस पे लगा देंगे। बहुत गर्म ना हो, अगर ठंडा ही हो तो आप लगा दीजिए। और उसके बाद जब इसे आप गैस पे रखिए तो हाथों से थोड़ा सा प्रेस कर दीजिए, तब ये अच्छे से चिपक जाएगा और एब्जॉर्ब कर लेगी हमारी गैस अच्छे से कुकर के अंदर। और देखिए इस तरह से हमने लगाया और हमारी सीटी पूरी हो गई। अब बंद कर दिया था मैंने गैस। अब देखिए इस तरह से थोड़ा-थोड़ा सीटी लेने लगी और साइड से पक गया। इसके बाद ये पूरी अच्छे से सीटी ले लेगी। देखिए इस तरह से एयर इसने ले लिया। अब हमारी दाल अच्छे से पक जाएगी। बहुत सब्जियां थी तो मैं भूल गई थी कल शाम को। अभी थोड़ी सी गर्मी कम है तो मुरझा तो गई है, कम मुरझाई है, तो मैंने बर्फ़ रखा था थोड़ा। देखिए उंगलियों से तोड़ के दिखा रही हूँ क्योंकि आजकल ठंडा पानी तो नहीं रखा जाता है। तो उसको निकाल लिया और मैंने इसमें मेथी और थोड़ी सी धनिया अपनी डाल दी। डालने के बाद इसे हमने ढक दिया। सोचे कि थोड़े से बर्फ़ रहेगा तो अंदर हमारी सब्जियां जल्दी से हरी हो जाएंगी। देखिए थोड़ी ही देर में तीन से चार मिनट में इसने अपना रंग चेंज कर दिया। जो मुरझाया हुआ था वो चीज़ें एकदम हरी हो गई। कभी-कभी ऐसा है कि हम सब्जियां ला के रख देते हैं तो ऐसा हो जाता है। तो इससे बचने के लिए देखिए हमने जब इन सब्जियों को रखा तब थोड़ी देर बाद उठाया तो देखा कटोरी में से एक बर्फ़ की कटोरी बाहर निकल गई और बर्फ़ की कटोरी के अंदर ही अब मैंने अपनी हरी सब्जियों को रख दिया और बर्फ़ की कटोरी धीमे धीमे पिघलेगी। है ना यूनिक सी टिप्स। आप कैसे बर्फ़ की कटोरी बनाएं, बहुत ही आसान तरीका हो गया। इसे आप बनाकर बच्चों को एंजॉय कर सकते हैं, बच्चे भी, और अपनी चीज़ों को हम फ्रेश रख सकते हैं। अगर आपको हमारी कोई टिप्स पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.